हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएंगे बहुत हेल्दी और टेस्टी नाश्ता और इसे बनाना भी बहुत आसान है। ये कम समय में बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी मूंगफली ली थी, इसको हमने रात भर भिगो दिया था। तो देखिए इसका आसानी से चिक्कल भी निकल रहा है। तो इसे हम एक जार में डाल देंगे। थोड़ा सा अदरक, दो से तीन लहसुन की कलियाँ हमने ये डाली हैं और इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेंगे और हरी मिर्च भी डाल देंगे। तो देखिए बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन गया है। तो इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे देखिए हमने प्रीमिक्स लिया है रवा का, तो आप सादा रवा भी ले सकते हो। तो एक कप हमने लिया है, आधा कप दही लिया है। इसे हम मिक्स कर लेंगे। आप सादा रवा लेकर इसमें आधा टीस्पून इनो ऐड कर दें। तो इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमने नमक ऐड कर दिया है और स्वाद के अनुसार मिर्च डाल दी है। थोड़ा सा जार में पानी डाल दिया था तो वो भी इसमें ऐड कर दिया। यहाँ पे हमने कटोरी ली है तो इसमें हम ऑयल लगा लेंगे। सुबह के समय में समय होता है कम, तो आप ये हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बना सकते हैं। ये कम समय में बनके तैयार हो जाता है और बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे हमने कटोरी में ऑयल लगा लिया है। देखिए इस तरह से चारों कटोरी में हमने ऑयल लगा लिया है। अब इसमें हमने थोड़ा सा सांभर मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्च को इस तरह से कटोरी में डाल दिया है, चारों कटोरी में। अब बैटर में थोड़ा सा हम पानी डालकर बैटर को एडजस्ट कर लेंगे। जैसे idli का बैटर होता है ना, बस वैसे ही हमें रखना है। तो इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसे मिक्स कर लिया है। देखिए बस इस तरह से रखना है। तो हम कटोरी को पूरा नहीं भरेंगे। तो इसमें हमने दो चम्मच बैटर को डाल दिया है। तो यहाँ पे हमने पहले से ही कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। तो इसमें एक प्लेट रखकर इस तरह से कटोरियों को रख देंगे और ढककर 10 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। तो 10 मिनट में ये हो जाएगा। 10 मिनट हो गए हैं। टूथपिक या चाकू डालकर, तो देखिए टूथपिक हमारी क्लीन निकली है। तो इसे हम निकाल कर रख लेंगे। थोड़ा सा ठंडा करना है। तो देखिए ठंडा हो गया है। शानदार नाश्ता हमारा देखने में ही लग रहा है। तो देखिए कितनी आसानी से निकल आया है। आप इसे ऐसे ही इंजॉय कर सकते हो।
इसी तरह से हमने चारों कटोरी का नाश्ता निकाल लिया है। अब हमने एक तड़का पैन लिया है, उसमें थोड़ा सा ऑयल डालकर इस तरह से नाश्ता को रख दिया है। दोनों तरफ से इसे हम क्रश कर लेंगे। तो देखिए, शानदार नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लें। तो एक हम आपको तोड़ के भी दिखाते हैं। तो देखिए, देखने में ही कितना सॉफ्ट लग रहा है और खाने में तो लाजवाब ही है। Thanks for watching, take care, bye.